Hey guys welcome back to my channel happy Republic Day to all और आज जो हुआ बहुत दुखद हुआ किसानों का जो मामला था। खैर पॉलिटिक्स है चलती रहती है। सो, आज मैं बात करने वाली हूँ टाइटल देख के आपको समझ आ गया कि नहीं आएगा पहले ये बताओ। आ गया ना? सो, उसी टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं। कुछ ऐसे फैक्ट्स जो एक अनफर्टाइल कपल नहीं जानता और अपने आप को कोसता रहता है। और एक ऐसा गाना सुना होगा आपने कि लोगों का गम देखा तो मैं अपना भूल गया। ऐसी ही दुनिया है और ऐसे ही ऐसे ही जीना है आपको, ठीक है? जब भी आपको लगे कि मेरी प्रॉब्लम सबसे बड़ी है, दूसरों को देखिए और अपनी प्रॉब्लम को छोटा कर लेंगे खुद ही। सो आपको जान करके बहुत हैरानी होगी कि 10 से 14 परसेंट जो है, इंडिया की पॉपुलेशन में से ऐसे लोग हैं जो कि जिनको होता ही नहीं है बच्चा, infertility का शिकार वो ऑलरेडी हो चुके हैं और कोई सॉल्यूशन नहीं है। 27 मिलियन लोग हैं, कपल्स हैं जो कि इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। हर छः में से एक कपल ऐसा होता है जिसको ये प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सो आपको इस घबराने की कभी ज़रूरत नहीं है। और मैं आज मैं बेसिकली बात करने वाली हूँ औरतों के लिए कि हम जो परेशान होकर बैठ जाते हैं इसका क्या करें, आखिर क्या सोल्यूशन निकालें, किस चीज़ में मन बटाएं, क्या करें, कहाँ भाग जाएं, क्या मर जाएं, जी जाएं, क्या करें आखिर। मरना कभी नहीं है, ठीक है ना। ज़िंदगी आपको इतनी मुश्किल से अब आपके माँ बाप ने आपको पाला है, सो उस चीज़ की रिस्पेक्ट करो और आगे बढ़ो लाइफ में। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि हम क्या करें, बारह साल हो गए, चौदह साल हो गए, पंद्रह साल हो गए। तो अपने जो सपने हैं ना उसकी तरफ भागिए, बजाय जो आपको नहीं मिल रहा ना उसकी तरफ जाने के। आपके अंदर इतना स्टेमिना है ना कि आप कुछ भी कर सकते हो। लड़कियों की लाइफ ऐसी होती है ना, अगर वो ज़िद पर आ जाए तो वो कुछ भी कर सकती हैं, ठीक है, जो उनके हाथ में है। अगर उनके हाथ में ये होता ना कि वो बच्चा कर लेती तो कोई औरत रोती नहीं, कोई इतना गिड़गिड़ाती नहीं डॉक्टरों के सामने, और कभी नहीं ऐसा होता कि वो इस चीज़ को लेकर फेस करती। दूसरा, मैं ना डॉक्टर हूँ ना मैं आपको सजेशन देती हूँ कभी इस टॉपिक के बारे। अगर मैं डॉक्टर होती तो सबसे पहले अपना ट्राई करती। हमेशा याद रखिए, अगर जो चीज़, जो इंसान इस चीज़ के, अगर ये होता ना तो कई सारे डॉक्टर ऐसे हैं जो उनको खुद को नहीं होता, तो वो खुद अपने आप अपना बच्चा कर लेते और ये प्रॉब्लम कभी ना आती ज़िंदगी में। ये दिक्कत है, जैसे इंसान को कैंसर होता है ऐसे infertility होती है। सो ऐसा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं मतलब इस दुनिया पे बोझ हूँ या फिर ऐसा कुछ। अपने हस्बैंड को समझाइए, अपने सपने देखिए, जैसे किसी की पढ़ाई छूट गई है तो पढ़ाई करो, किसी को किसी और चीज़ में रुचि है, सिलाई नहीं कर पाए थे कभी तो चलो सिलाई करते हैं, ठीक है। मन बटाइए अपना बेसिकली।
मन बटाने से होगा कि आप इस प्रॉब्लम से बाहर निकलेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका इलाज पॉसिबल नहीं है और मुझे लगता है वो बहुत निराश होकर बैठ जाते हैं, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। शुरू शुरू में मेरे साथ ऐसा हुआ है, मैं यहाँ पर वही बात करती हूँ जो मेरे साथ हो चुका है और मैं उससे बाहर आ चुकी हूँ। तो मुझे लगता है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उस स्पेस से भी जा रहे होंगे और उनको बाहर आने की ज़रूरत है यहाँ पर। Thanks to all my subscribers जो मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। कभी उन्होंने मुझे नेगेटिव नहीं बोला। आज तो मेरी ज़िंदगी में एक नेगेटिव कमेंट आया है, वो मैंने आपको बताया था, ठीक है। बाकी आप लोग इतने अच्छे हैं ना कि हर किसी इंसान की प्रॉब्लम समझते हैं। पता नहीं क्यों मेरे सराउंडिंग यूट्यूब पे मुझे ऐसे लोग मिले जो बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। शुरू से ही इस चैनल पर मैंने कभी नेगेटिविटी नहीं देखी है। अपना एक्सपीरियंस लोग शेयर करते हैं, अपने क्वेश्चन डालते हैं, तो बहुत से इतने अच्छे लोग भी हैं कि उनको आकर के रिप्लाई देते हैं। जो चीज़ मतलब मैं रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ अगर, तो उनको आकर के रिप्लाई देते हैं। चलिए, ये तो हो गई कुछ फैक्ट्स की बात। अब मैं कहाँ गायब हूँ, ठीक है। बहुत सारे ऐसा लोग पूछ रहे हैं कि मैं कहाँ हूँ, videos क्यों नहीं आते अब मेरे, ठीक है, इतना इतना गैप क्यों हो रहा है, महीने बाद एक वीडियो, चौदह दिन बाद एक वीडियो, ऐसा क्यों हो रहा है। सो बेसिकली मैं आपको बता दूँ, मेरी ज़िंदगी में 2020 में बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ हुआ, ठीक है। कई सारे डॉक्टर्स के चक्कर लग गए, कभी कुछ कभी कुछ, बहुत चीज़ें ख़राब रहीं। पूरा लॉकडाउन मेरा ऐसे ही बीत गया। देन एट द एंड मैंने कुछ सोचा अपनी लाइफ में कि मुझे ये करना चाहिए। यूट्यूब तो मैंने स्टार्ट कर ही दिया था, दो हज़ार उन्नीस में शायद किया था यूट्यूब स्टार्ट। सो कुछ ऐसा मैंने ज़्यादा अचीव किया नहीं, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत स्लो हूँ, यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा स्लो काम करती हूँ। और यूट्यूब में भी मुझे बहुत अच्छे लोग मिले जिन्होंने मुझे इनकरेज किया कि नहीं तुम करो, इस टॉपिक पर बात करो, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे बड़ी बात, फैमिली ने इनकरेज किया कि नहीं कोई दिक्कत नहीं है, अपनी तुम चीज़ें शेयर कर रही हो, बट एक बंदे से दस लोग समझ रहे हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम भी होती है, ऐसा कुछ भी होता है, तो अच्छी चीज़ है, शेयर करो, ठीक है। उसके बाद भी मैं गायब हो गई। <laughs> तो गायब मैं इसलिए हो गई क्योंकि मैंने उस जोन से बाहर आना सीख लिया जो कि चल रहा था 2020 में। वो क्या था आप सबको पता है, बार बार नाम लेने की ज़रूरत ही नहीं है क्या था वो। तो मैंने स्टार्ट कर दी अपनी पढ़ाई, इसलिए इतना गैप हो रहा है मेरे videos में। और बहुत जल्द बताऊंगी कि क्या पढ़ रही हूँ, क्यों पढ़ रही हूँ, ठीक है, बहुत जल्द। तो वो टॉपिक भी कभी हम बात करेंगे। प्लस बहुत जल्दी मेरे यूट्यूब से सैलरी आने वाली है, वो वीडियो भी लाएंगे। सो वही कहने की बातें हैं कि एक चीज़ को पकड़ के मत बैठिए ज़िंदगी में कि हम क्या करें क्या ना करें। इसलिए आज मैंने आपको ये फैक्ट्स बताए हैं कि भाई अगर प्रॉब्लम ना होती तो इतने सॉल्यूशंस ना आते, इतने आईवीएफ सेंटर ना बनते, इतने सेरोगेसी के प्रॉब्लम्स ना आते, इतना बच्चा चोरी होने की दिक्कतें ना आती, इतना आपका हॉस्पिटल्स में बच्चे चेंज ना होते, ठीक है।
ऐसी दिक्कतें होती ना, अगर प्रॉब्लम है तो सॉल्यूशन है, हमेशा याद रखिए। लोग बोलते हैं हम आईवीएफ नहीं कराएँगे, क्यों नहीं कराओगे भाई? रीज़न है कोई इस चीज़ का? हम आईयूआई नहीं कराएँगे, क्यों नहीं कराओगे? जब प्रॉब्लम थी तो सोल्यूशन हुआ, ठीक है। बहुत से लोगों को आईवीएफ के बारे में कन्फ्यूज़न होती है, आईयूआई के लिए कन्फ्यूज़न होती है, सेरोगेसी की कन्फ्यूज़न होती है। तो ये एक अलग टॉपिक है, इस पर हम कभी और बात करेंगे, बहुत लेंदी है ये टॉपिक, सो इस पर हम कभी और बात करेंगे। आज हम सिर्फ ये बात करेंगे कि अपने आप को कभी अकेला नहीं समझना कि मैं ही सिर्फ क्यों हूँ, मेरे साथ ही प्रॉब्लम ऐसी क्यों है, मैं क्यों नहीं कर सकती, ठीक है, या मैं मर जाती हूँ। बहुत सी ऐसी दिक्कतें आती हैं। ये सोसाइटी आपको कभी खड़ा नहीं होने देगी जल्दी। सोसाइटी में आदमी से ज़्यादा औरतें ऐसी होती हैं जो आपको कभी भी, मुझे लगता है बहुत कम औरतें ऐसी होती होंगी जो आपको एनकरेज करती हैं, नहीं कोई दिक्कत नहीं है, आराम से हो जाएगा। उसमें भी दस दिन में आपको वो मिलेंगी ना तो ये ज़रूर पूछेंगी कुछ खुशखबरी है क्या, कुछ बात है क्या। सो ऐसी चीज़ें आपको फेस करनी है पूरे, मुझे लगता है जब तक आपकी एज बच्चा करने की है ना तब तक आपको फेस करनी है, उसके बाद नहीं करनी पड़ेगी, उसके बाद टेंशन ही नहीं होगी किसी को, सब समझ जाएँगे, ठीक है। सो क्यों हम उस चीज़ को दिमाग में अपने बैठाएँ जो चीज़ हमारे हाथ में ही नहीं है, ये सोच लीजिए, उस चीज़ को लाना ही नहीं है। <coughs> सॉरी, ये सोसाइटी आपको कभी एक अच्छा कदम उठाने के लिए जल्दी एनकरेज नहीं करती है, हमेशा पीछे पैर खींचेगी आपका, ताकि आप एक स्टेप आगे ना जाएं। जैसे ही एक स्टेप आगे जाएंगे फिर खींच देगी, फिर एक स्टेप आप पीछे आ जाएंगे। जब तक अपने आप को आप इतना मेंटल स्ट्रांग नहीं करोगे कि पीछे वाला बंदा हमें खींच ही ना पाए, तब तक कैसे हो जाएगा। जब तक सुनते रहोगे सुनाते रहेंगे लोग। कई ऐसे मौके आते हैं, बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा, जो लड़की या औरत जो लड़की या औरत माँ नहीं बन पाती है, आप अगर किसी किसी के बच्चे को लेते हैं तो बोलते हैं, मतलब वो बोले ना बोले, चार लोग ज़रूर बोल देंगे कि अरे तुम ले लो बच्चा, ऐसा मत दो, ठीक है। सो फेस करना है बट स्ट्रांग रहना है। बहुत सी ऐसे औरतें हैं, मैंने कई औरतों को देखा है कि इन सब चीज़ों से हट करके बच्चे अडॉप्ट करती हैं, प्लस उनको इतने अच्छे से पालती हैं कि वो औरत नहीं है, उन्होंने ज़िंदगी में कुछ नहीं किया, बहुत कुछ किया होता है, तभी वो ज़िंदगी में कोई और स्टेप ले पाती हैं, ठीक है। वृद्धाश्रम में जब आप जाएंगे ना, वहाँ उनके बच्चे ही उनको छोड़कर आते हैं, बेटे ही छोड़कर आते हैं, बहुएं ही भेजती हैं कि नहीं इनको हम नहीं रखेंगे, वो भी किसी के बच्चे होते हैं। उनको देखिए, क्या आपको मन करता है ऐसे बच्चे रखने का कि जो आपको बुढ़ापे में जाकर के बोल दे नहीं तुम हमारे माँ बाप नहीं हो, तो ऐसे बच्चे करके क्या फ़ायदा, मुझे ये बताओ आप। बहुत सारे लोग बोलेंगे क्या फालतू बकवास कर रही है ये। तो मुझे जब मैं सिनेरियो देखती हूँ ना चारों तरफ का, तो मुझे कभी खुद को गिल्टी फील नहीं होता, कभी नहीं होता, ठीक है, कि मैं ऐसे सोचूं अबे मेरे, मेरी ज़िंदगी है भाई, मेरा हक है, मैं कैसे खुश हूँ, ये मेरी, मेरी लाइफ है, मुझे खुश रहने का पूरा हक है, ठीक है, और आपको भी है।
ऐसा लॉ कहीं नहीं है कि अगर आपका हस्बैंड इन केस बहुत सी ऐसी फैमिली होती हैं जिनको प्रॉब्लम्स होती हैं कि भाई मतलब मैं तो नहीं कर पा रही तो मेरे हस्बैंड मुझे मारते हैं, पीटते हैं, ऐसा कुछ करके। सो लॉ है, आप लॉ के पास जाइए। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको लोग सुनेंगे। सिर्फ एक रीज़न की वजह से कि आप एक इनफर्टाइल लेडी हैं तो आपको आपका हस्बैंड छोड़ नहीं सकता किसी वजह से कि भाई आप जब तक आपकी मर्ज़ी ना हो। बहुत सी ऐसी औरतें होती हैं जो रोते रोते कहती हैं, मैं भी कहती थी पहले, <laughs> बेवकूफ़ थी ना मैं, कि मैं अपने हस्बैंड की दूसरी शादी कर क्यों करा दूँगी भाई? अगर ये आपकी प्रॉब्लम है तो उसकी भी प्रॉब्लम है, समझ लीजिए। एक कहते हैं ना, शादी के बंधन में दो लोग बनते हैं, एक का दुख है तो दूसरे का भी है। तो कभी गलत चीज़ें मत सोचिए अपनी ज़िंदगी में। कुछ फैक्ट्स आपको समझ आए होंगे कि ऐसा हम ही नहीं है अकेले, बहुत लोग हैं। So be strong and again happy Republic Day. फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए आपको कमेंट ज़रूर करना है कि आज का वीडियो सेशन कैसा लगा आपको, और कुछ और टॉपिक होंगे तो आप मुझे नीचे कमेंट ज़रूर बताएंगे। मैं मिलती हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए bye bye, take care, again happy Republic Day. खुश रहिए, फैमिली को खुश रखिए।